बीते कुछ महीनों से बासमती का न्यूनतम निर्यात मूल्य यानी एमएपी में बड़ी गिरावट देखी गई है। बासमती चावल की निर्यात कीमत दो महीने पहले 1050 डॉलर प्रति टन थी, जो अब घटकर 950 डॉलर प्रति टन पर आ गई है, जबकि कुछ प्रीमियम बासमती वैरायटी वाले चावल की निर्यात कीमत में भी बड़ी गिरावट आई है। ऐसे में निर्यातकों की चिंताएँ बढ़ गई हैं। अगर अक्टूबर-नवंबर सीजन में बासमती धान की खरीद कीमत ऊपर जाती है तो भारी नुकसान हो सकता है। वहीं भारत दुनिया भर के सर्वाधिक 40 फीसदी चावल का निर्यात करता है, जबकि कुल चावल निर्यात में बासमती पैंसठ फीसदी रहता है। पिछले कुछ महीनों में बासमती चावल की निर्यात कीमतें गिरकर 1050 डॉलर प्रति टन से 950 डॉलर प्रति टन के न्यूनतम निर्यात मूल्य पर आ पहुँची हैं। वहीं इंडस्ट्री के अनुसार कुछ प्रीमियम बासमती किस्मों की कीमतें भी 1300 डॉलर प्रति टन से घटकर लगभग 1200 डॉलर प्रति टन पर पहुँच गई हैं। वहीं बासमती चावल निर्यात कीमत में आई गिरावट से कुछ निर्यातकों को चिंता सता रही है कि अगर बासमती धान की खरीद कीमत ऊपर जाती है तो इसे निर्यात करना घाटे का सौदा हो सकता है। हालाँकि ज्यादातर निर्यातकों ने इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष के चलते वैश्विक सप्लाई में गड़बड़ी की आशंकाओं के बीच अधिकांश शिपमेंट पहले ही हाईएस्ट दरों पर फाइनल कर चुके हैं, इसीलिए ऐसे निर्यातकों को कीमतों में गिरावट का खासा नुकसान नहीं झेलना होगा। वहीं एपीडा के आंकड़े बताते हैं कि जनवरी 2023-24 सीजन में बासमती चावल निर्यात बारह दशमलव तीन फीसदी बढ़कर चार दशमलव एक एक मिलियन टन हो गया है। बीते साल समान अवधि में तीन दशमलव छह छह मिलियन टन का निर्यात हुआ था। निर्यात में बढ़ोतरी की वजह सऊदी अरब और इराक से मांग बढ़ना है। ऐसे में अगर निर्यात कीमत कम रहती है और धान की खरीद कीमत ऊपर जाती है तो निर्यातकों को नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। वहीं बासमती धान की फसल अक्टूबर दिसंबर 2023 सीजन में 2022 की तुलना में कम उत्पादन होने का अनुमान है। ऐसे में यदि export 10 फीसदी से भी कम बढ़ता है तो 2023-24 में बासमती धान की कीमत 25 फीसदी तक ऊपर दर्ज की जा सकती है। पंजाब में पूसा बासमती धान नंबर 2023 में बत्तीस सौ रुपये से छत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बिकी है। वहीं पारंपरिक बासमती सी एस आर तीस किस्म तिरसठ सौ रुपये से छियासठ सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बिकी है। ऐसे में बासमती धान किसानों को अच्छी कीमत मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। Bureau report, market times TV.